हाय एवरीवन फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज मैं एक छोटी सी जानकारी आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। ये जानकारी छोटी है लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है, सभी साउंड वाले भाइयों को जानना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड, क्या है वो जानकारी, वो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन प्रेस कर लीजिएगा, उसको ऑल पर सेट कर लीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार का वीडियो मेरे चैनल पे आप लोगों को देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड, चलिए बिना लेट किए हुए आगे हम वीडियो में बढ़ते हैं।
तो फ्रेंड, ये है हमारे पास एक आहूजा का पीए मिक्सर amplifier जो कि 120 वाट का है। इसका आगे का सेटिंग तो आप लोग पूरा जानते ही होंगे, ये चार माइक यानी पांच माइक दिया हुआ है, लेकिन हम इसका पीछे कुछ आपको दिखाने जा रहे हैं, ये देखिए। तो फ्रेंड, यहाँ हम बात करेंगे line out versus pre out, यानी line out क्या है और pre out क्या है। फ्रेंड, सब कोई को पता होता है कि line out और pre out दोनों amplifier को कनेक्ट करने के लिए दिया जाता है, यानी कि एक amplifier से दूसरे amplifier को जोड़ने के लिए। लेकिन इसमें कुछ अंतर होता है, जो अंतर मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। फ्रेंड, यहाँ line out से यदि आप आउटपुट लेते हैं, दूसरे amplifier को कनेक्ट करते हैं, तो वहाँ आपको इस amplifier पर जितना भी आप मिड बेस ट्रेबल कंट्रोल करेंगे आगे से इसके नब से, वो भी उसमें आउटपुट में जाएगा, वैसा ही आपको आउटपुट ये मिलेगा। और यदि आप pre out से आउटपुट लेते हैं तो फ्रेंड, यहाँ इस amplifier पे यदि आप मिड बेस ट्रेबल यहाँ कंट्रोल किए होंगे तो वो आउटपुट उस पर नहीं जाएगा। बाकी बात जो जैसा इनपुट आप इसमें दिए होंगे वैसा ही आउटपुट इससे डायरेक्ट निकल जाता है, इसलिए वहाँ pre out लिखा होता है, यानी कि इससे जो कंट्रोल होता है उससे पहले pre out. सो फ्रेंड, यहाँ हम कर रहे हैं, थोड़ा सा आपको ये देख लीजिए आप, यहाँ हम दो amplifier को कनेक्ट कर रहे हैं। ये देखिए, हम पहले pre out से कनेक्ट किए हैं, मेरा एक पी वी टी पाँच सौ एक पर हम दिए हुए हैं। और यहाँ आप देख पा रहे हैं फ्रेंड, यहाँ हम जितना भी कंट्रोल करेंगे, मिड और ट्रेबल है, ये कंट्रोल करेंगे तो इसका कुछ असर उस amplifier पर, यानी कि मेरा जो पी वी टी पाँच सौ एक amplifier है उस पर नहीं पड़ेगा। और यहीं यदि हम फ्रेंड इस वाले कोड को निकाल के यहाँ line out से ले लेते हैं, ये देखिए line out में हम इसको इससे आउटपुट ले रहे हैं, तो फ्रेंड यहाँ जितना भी हम कंट्रोल करेंगे ये बैस ट्रेबल जितना भी है वो सब वो सब का आउटपुट उस amplifier पर जाएगा मेरा पी वी टी पाँच सौ एक पर। यानी कि जैसा जैसा मैं यहाँ इसका सेटिंग करूँगा वैसा ही आउटपुट उस पर जाएगा। और pre out में वैसा नहीं होता है, वो डायरेक्ट आउटपुट होता है। इसमें मिड बेस ट्रेबल जो भी आप कंट्रोल करते हैं उसका जो आउटपुट है वो उस पर नहीं जाता है। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और यदि आपको ये पहले से पता था तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिए। सो फ्रेंड, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगला वीडियो में।